बाबा महाकाल की आरती के लाइव दर्शन किया आपने। चलिए अब पीएम मोदी का कार्यक्रम किस तरह से रहेगा, कितनी देर तक वो गर्भगृह में रुकेंगे, तमाम जानकारी लेंगे। हमारे साथ संवाददाता पीयूष पारे जुड़ गए हैं, जो कि पंडित जी से जान रहे हैं कि क्या कुछ पीएम मोदी का कार्यक्रम होगा।
और उज्जैन में बाबा महाकाल का विशेष पूजन करेंगे। और इस वक्त हमारे साथ में महेश पुजारी जी हैं, जो आ, पहले भी जब प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री हुआ करते थे, यानी कि जब गुजरात के मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी थे, उस वक्त भी उन्होंने विशेष पूजन यहाँ पर महाकाल के दरबार में करवाया था। और आखिर किस तरीके से इस बार का विशेष पूजन रहेगा यह भी जानेंगे और कितनी देर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बाबा महाकाल के दरबार में रहेंगे। पंडित जी, सबसे पहले तो क्या कार्यक्रम है शाम का, कितनी देर प्रधानमंत्री रहेंगे, क्या विशेष पूजन होगा?
देखिए, मंदिर का कार्यक्रम तो लगभग छः बजे का निर्धारित हुआ था कि छः बजे मंदिर पर आएंगे। तो सबसे पहले तो यदि वो उज्जैन आते हैं तो बाबा महाकाल की शरण है, उसी में आएंगे, बाबा महाकाल की पूजा करेंगे, सेवा करेंगे, जो भी प्रार्थना करेंगे और जो वरदान भगवान से मांगना है वो अपने मन से मांगेंगे। और उसके बाद जो ये कॉरिडोर का जो निर्माण हुआ है उसका लोकार्पण होगा आम भक्तों के लिए। तो ये सब जो भी है, जितना समय जो उनका प्रोटोकॉल जो होता है उसने निर्धारित किया, उसी निर्धारित समय में सारे कार्यक्रम होंगे।
गर्भगृह में कितनी कितने वक्त वो गुजारेंगे, क्या विशेष पूजन होगा, कितने पुजारी उस वक्त मौजूद रहेंगे, नंदी हॉल में क्या व्यवस्थाएं की गई है?
जैसे जो पूजा समय जो है वो तो निर्धारित होगा, पंद्रह मिनट बीस मिनट के अंतर्गत ही पूजा करनी होती है। तो जो भी मंदिर समिति ने निर्धारित करके पुजारियों को निर्देश दिए होंगे कि इतने समय में आपको पूजा कराना है, उतने ही समय के अंदर पूजा कराना है। भगवान की षोडशो मात्र पूजा होगी। बाहर ध्यान वगैरह जो भी वो करना चाहेंगे नंदी हाल में करेंगे। सोलह पुजारी और इक्कीस जो पुरोहित यहाँ के हैं वो सब भी वहाँ उपस्थित होंगे, वो उनको आशीर्वाद वगैरह देंगे।
मोदी जी जब मुख्यमंत्री थे गुजरात के, उस वक्त भी वो यहाँ पर पहुंचे थे और संयोगवश आप उनके साथ मौजूद थे। किस तरीके से देखते हैं 2014 के बाद से जो लगातार उनका सफर चला है, क्या बाबा महाकाल की कृपा है?
देखिए, महाकाल तो आदि अनादि है और इस पृथ्वी के राजा भी हैं और एक राजा दूसरे राजा का सम्मान करता है। राजा भी ईमानदार हो तो ईमानदार राजा को ईमानदार राजा पसंद भी करता है। तो इसलिए भगवान महाकाल का आशीर्वाद तो है, लेकिन जब वो मुख्यमंत्री रहे और यहाँ आए तो उस, उनकी जो भी मुराद रही हो वो महाकाल ने पूरी की। उस वक्त सौभाग्य था, दोनों बार पूजा मैंने ही की थी और कराई थी उनको, और बड़ी तन्मयता से सेवा पूजा की और तन्मयता से उन्होंने भगवान का ध्यान भी किया, जिसका प्रतिफल देश में दिख रहा है। और आज पुनः उन्हें प्रधानमंत्री बनने के बाद पहला अवसर है और वो भी अवसर इसलिए आया है कि हमारे महाकाल मंदिर में जो निर्माण हुआ है उसका है तो लोकार्पण करना, क्योंकि काशी का भी किया है, केदार में भी किया है और अब तीसरा महाकाल में ये सौभाग्य उनको प्राप्त हुआ है। तो मैं तो ये चाहूँगा, महाकाल से प्रार्थना करूँगा कि बारह ही ज्योतिर्लिंग में ऐसे कॉरिडोर बने और वहाँ के बारह ही ज्योतिर्लिंग की एक परंपरा है हमारे भक्तों के सामने, शिव भक्तों के सामने आए। जिस तरीके से यहाँ कॉरिडोर के अंदर शिव की जो लीलाएं हैं, जो शिव ने जो कार्य किए हैं, वो सबको उकरने का प्रयास किया है। इससे संस्कृति का विकास होगा। जो संस्कृति भूली जा रही थी, आधुनिक युग की तरफ जा रहे थे, सेल्फी सिस्टम बन रहा था, उससे बनिस्बत आज संस्कृति की ओर जाने का इस कॉरिडोर से एक माध्यम बनेगा, ये हम विश्वास कर सकते हैं और विश्वास है भी, क्योंकि कुछ थोड़ा सा ध्यान जरूर हमारे मैनेजमेंट को करना पड़ेगा कि वो सेल्फी स्पॉट न बने, लेकिन उस संस्कृति स्पॉट बने, यही चाहेंगे। और मोदी जी यशस्वी रहे, स्वस्थ रहे, मस्त रहे, देश का कार्य करते रहे। जय हिंद।
यहाँ पर महेश पुजारी जी हैं और साफ तौर पर कह रहे हैं कि जिस तरीके से विशेष पूजन होगा शाम के वक्त, यहाँ पर तकरीबन 15 से 20 मिनट वे यहाँ पर मंदिर में मौजूद रहेंगे और बाबा महाकाल का विशेष पूजन भी करेंगे और देश और प्रदेश के सुख और समृद्धि की कामना भी की जाएगी। तो बतौर पीएम पहली बार जब नरेंद्र मोदी जी आ रहे हैं तो उसको लेकर विशेष तैयारियां भी की जा रही है और विशेष इंतजामात भी मंदिर प्रांगण में किए गए हैं। भारत के साथ पीयूष पारे, बंसल न्यूज, उज्जैन।